हाय स्टूडेंट, आज हम class tenth physics electromagnetic induction आप लोगों के साथ स्टार्ट करने जा रहे हैं। ये टॉपिक को लेके सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे इसकी डेफिनेशन से बच्चों। जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, मैंने पहले से डेफिनेशन को पॉइंट आउट किया हुआ है कि जो Electromagnetic induction है बच्चों, ये दो वर्ड से मिलके बना हुआ है, इलेक्ट्रो प्लस मैग्नेटिक। इलेक्ट्रो मतलब यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी से है, मतलब हम इलेक्ट्रिसिटी डेवलप करने वाले हैं। मैग्नेटिक का मतलब यहाँ मैग्नेट से है या मैग्नेटिज्म से है, मतलब कहीं ना कहीं मैग्नेट का लिंक है इलेक्ट्रिसिटी के साथ। तो Electromagnetic induction क्या है बच्चों? यह प्रोडक्शन होता है इलेक्ट्रिसिटी का मैग्नेटिज्म से, मतलब मैग्नेट के थ्रू अगर आप इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस कर सकते हैं तो इसे हम बच्चों Electromagnetic induction कहते हैं, जो मैंने ऑलरेडी यहाँ पर लिखा हुआ है। तो कैसे हम इस चीज़ को प्रोड्यूस कर पाते हैं, ऐसा सबसे पहले माइकल फराडे ने अपने एक्सपेरिमेंट में देखा था स्टूडेंट। क्या किया था माइकल फराडे ने, क्या था माइकल फराडे एक्सपेरिमेंट, ये मैंने नीचे आप देखें तो यहाँ शो किया है। उन्होंने एक मैग्नेट लिया बच्चों और उसको इस तरीके से एक कॉइल के पास लेके आए। इस कॉइल में आप देख रहे हैं कि एक गैलोमीटर कनेक्टेड है। यह गैलोमीटर अपने अंदर डिफ्लेक्शन लाता है। ये गैलोमीटर मैंने ऊपर शो भी कर रखा है बच्चों, इस तरीके का डिवाइस होता है ये गैलोमीटर, जो कि आपको बताता है डिटेक्ट करके कि कोई current की प्रेजेंस है या नहीं है सर्किट में। अगर कभी भी सर्किट में current होगा तो यह अपने अंदर डिफ्लेक्शन करके आपको शो कर देगा। जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं कि जो पहला ए वाला डायग्राम है उसमें गैलोमीटर ने ऊपर की तरफ डिफ्लेक्शन दिया है, लेकिन बी में देखिए डिफ्लेक्शन साइड में आ रहा है। तो डिफ्लेक्शन आने का मतलब हुआ कि यहाँ पर वह बता रहा है कि यहाँ current आया है स्टूडेंट। तो फराडे ने जब अपना एक्सपेरिमेंट किया तो क्या देखा कि जैसे ही वह मैग्नेट स्टेशनरी मतलब बच्चों रुका हुआ, मोशन में नहीं है, कैसा है, रेस्ट में। इस रेस्ट मैग्नेट को जैसे उन्होंने मूव करना शुरू करा, इसकी तरफ लाना शुरू करा, तो आप देख सकते हैं कि कॉइल के साथ कनेक्टेड गैलोमीटर ने डिफ्लेक्शन दिया और बताया कि हाँ वहाँ पर current की प्रेजेंस है। मतलब आप कह सकते हैं कि यहाँ पर current आ चुका है, लेकिन यहाँ current का वैल्यू ज़ीरो है। लेकिन आप जब तीसरे डायग्राम में देखेंगे उसने फिर वेलोसिटी ज़ीरो कर दिया है, रेस्ट में है आपका मैग्नेट, तो आप देख पा रहे हैं गैलोमीटर एक बार फिर से रुक गया है डिफ्लेक्शन देने के लिए, तो current ज़ीरो।
अब देखिए बच्चों, जो आपका बी वाला केस था वहाँ पे आप इधर लेके जा रहे थे मैग्नेट को, अब इस डी वाले डायग्राम में मैग्नेट को आप अपोजिट डायरेक्शन में ला रहे हैं, तो डिफ्लेक्शन भी देखिए उसी डायरेक्शन में नहीं है, रिवर्स डायरेक्शन में है। यहाँ के डिफ्लेक्शन में देखिए, यहाँ के डिफ्लेक्शन में देखिए, आपको यह समझ में आ रहा होगा कि इस एक्सपेरिमेंट में मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो आपका यह कॉइल में मैग्नेट, इस कॉइल में जो current आ रहा है वह तभी आ रहा है जब आप इस मैग्नेट को मूव कर रहे हैं। जब आप मैग्नेट को रिवर्स डायरेक्शन में लेके जा रहे हैं, आप ऑब्जर्व कर रहे हैं कि वह डिफ्लेक्शन भी रिवर्स हो रहा है। इस वीडियो के एंड में बच्चों मैं एक छोटा सा एक क्लिप छोड़ जाऊंगा जिसमें आप देख पाएंगे कि डिफ्लेक्शन कैसे हो रहा है। तो बच्चों अभी तक ये बताया, ये समझा हमने कि जैसे जैसे आप देखिए बच्चों, जैसे हम मैग्नेट को लाते हैं वायर के पास, धीरे धीरे लाते हैं तो आप देखते हैं कि उसके अंदर डिफ्लेक्शन होता है गैल्वेनोमीटर के अंदर। क्यों बच्चों? क्योंकि मूवमेंट ऑफ मैग्नेट, मैग्नेट के मोशन से इलेक्ट्रिक current आया है। ऐसे ही आप जैसे स्टॉप कर रहे हैं मैग्नेट को, हम नोटिस कर रहे हैं डिफ्लेक्शन भी बंद हो जा रहा है। क्यों? क्योंकि मैग्नेट रुक गया है। तो कहने का मतलब ये हुआ ना बच्चों कि जब तक कि आप मैग्नेट को मूव करेंगे, जब तक इस मैग्नेट को इस कॉइल के पास लाएंगे, मूव करते रहेंगे, तब तक आप इस current को ऑब्जर्व कर पाएंगे। ठीक है स्टूडेंट, आप ये भी देख रहे हैं कि जैसे हम अपोजिट डायरेक्शन में ला रहे हैं तो मूवमेंट भी जो है वह अपोजिट डायरेक्शन में हो रहा है। तो ये वो एक्सपेरिमेंट था, ये वो ऑब्जर्वेशन थी जो फराडे ने देखी अपने एक्सपेरिमेंट में। तो बच्चों Electromagnetic induction क्या है? यह एक प्रोसेस है जिस प्रोसेस में आप इलेक्ट्रिसिटी को ला रहे हैं इस मैग्नेट को मूव करके। बच्चों ऐसा भी कर सकते हैं कि आप मैग्नेट को रोक करके कॉइल को मूव करें, तब भी आप देखेंगे कि इसके पास current आता रहेगा। इस current को बच्चों हम लोग इंड्यूस current कहते हैं, जो आप इस कॉइल के अंदर देख पा रहे हैं। लिखा यहाँ पे वो current जो प्रोड्यूस हुआ है Electromagnetic induction से उसे इंड्यूस current कहा जाता है बच्चों। लेकिन यह current तभी तक प्रोड्यूस होता है जब तक वायर या फिर मैग्नेट में मूवमेंट होता रहे। या तो मैग्नेट मूव करे या तो वायर मूव करे, तभी तक बच्चों यह current वहां पर रहता है। इस current की डायरेक्शन को निकालने के लिए हमारे पास एक रूल है बच्चों, जिसको हम कहते हैं फ्लेमिंग राइट हैंड रूल। जैसे कि आप देख रहे हैं, अगर अपने राइट हैंड के थंब को, फोर फिंगर को और मिडल फिंगर को बच्चों आप अगर म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शन में रखें तो जो फोर फिंगर है आपका, जो फोर फिंगर है वो फील्ड के डायरेक्शन में होगा, जो थंब है आपका जिस डायरेक्शन में मोशन है, जिस डायरेक्शन में आप मैग्नेट को मूव कर रहे हैं या कॉइल को मूव कर रहे हैं उधर होगा। तो बच्चों जो आपका मिडल फिंगर है वह इंड्यूस current की तरफ आपको लेके जाएगा। तो फ्लेमिंग का राइट हैंड रूल क्या कहता है, अगर फोर फिंगर मैग्नेटिक फील्ड को इंडिकेट कर रहा है थंब जो है बच्चों वह मोशन को इंडिकेट कर रहा है, तो मिडल फिंगर जो है वह इंड्यूस ईएमएफ या इंड्यूस current की तरफ शो करेगा बच्चों। तो यह है हमारा Electromagnetic induction का एक छोटा सा लेक्चर बच्चों, जिसमें मैंने आपको शुरुआत से बताया इलेक्ट्रो इंडक्शन क्या है, गैल्वेनोमीटर क्या है, क्या फराडे एक्सपेरिमेंट किया, कैसे इंड्यूस current निकाला जाता है, इंड्यूस current क्या होता है बच्चों, ठीक है। तो सभी बच्चों को अगर क्लियर हो स्टूडेंट तो मिलते हैं हम लोग सभी बच्चे नेक्स्ट लेक्चर में।